हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Reshma's Tasty Food चैनल में। और आज हम बनाने वाले हैं सोड्याचा भात। आज की डिनर रेसिपी है ड्राई प्रॉन राइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी।
सबसे पहले यहाँ पर हम सोडे dry prawns लेंगे और जितने हमें चावल लेने हैं ना उससे आधे यहाँ पर हमने ये सोडे लिए हैं। तो देखिएगा इस कप से मेजर करके मैंने हाफ कप इतने सोडे लिए हैं। अब इसे हमें गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो कर रखना है। तो इसके ऊपर मैंने गर्म पानी डाल दिया है। आप देख रहे हैं कि ये सारा ना नमक का वाइट वाइट पानी है, तो इसे ढककर हम रख देते हैं बाजू में। तो आज का ये ड्राई प्रॉन राइस मैं डिनर के लिए बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक लाल कलर की शिमला मिर्च को फाइन चॉप करके रखा है। आपके पास हरी हो तो हरी लीजिएगा, पीली हो तो पीली लीजिएगा। उसके बाद मैंने कम टमाटर चॉप किया है और यहाँ पर हमें हरा मटर भी लेना है जो कि फ्रेश होता है। तो यहाँ पर हम एक बाउल में चावल धोकर लेंगे। तो एक कप इतने चावल है, करीब सौ से सवा सौ ग्राम इतने हैं। तो इसे हम अच्छे से धोकर भिगो कर रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पर मैंने मटर भी धोकर लिया है और जितने हमने चावल लिए हैं ना उत, उससे थोड़े से कम इतना मैंने मटर लिया है, यानी कि जो सोडा है उससे ज़्यादा। तो यहाँ पर प्रेशर कुकर में मैंने दो से तीन टेबलस्पून इतना तेल डाला है, एक टेबलस्पून इतना घी डाला है, आप पूरा घी भी डाल सकते हो। वन फोर टी एस पी इतना जीरा डाला है, वन फोर टी एस पी इतना शाही जीरा डाला है। दोनों को अच्छे से भूनने के बाद मैंने एक तेज पत्ता डाला है, दो लवंग और दो हरी इलायची डाली है, आधा दालचीनी का टुकड़ा डाला है और इसे हमें अच्छे से तेल में रोस्ट करना है। आधा इंच जिंजर का टुकड़ा डाला है, अगर आप लहसुन खाते हो तो लहसुन डाल सकते हो। टमाटर सबसे पहले डाला है और यहाँ पर आप प्याज भी डाल सकते हो, तो प्याज की जगह यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी डाला है और वो भी मैंने वन फोर्थ कप इतना लिया है। इसे अच्छे से भूनने देना है हमें तेल में। ये पकने के बाद हमने डाला है यहाँ पर एक बेल पेपर यानी कि शिमला मिर्च। मेरे पास रेड कलर की थी तो मैंने रेड कलर की डाली है। इसे भी हम अच्छे से भूनते हैं। भूनने के बाद मैंने वन फोर टी एस पी से थोड़ी कम इतनी हल्दी की पाउडर डाली है। उसके बाद मैंने हाफ कप से थोड़ा कम इतना हरा मटर डाला है और यहाँ पर मैंने धना पाउडर डाला है, हाफ टेबल स्पून इतना, वन टी एस पी इतना जीरा पाउडर डाला है और उसे भी अच्छे से भुना है। अब इसमें मैंने वन पिंच इतनी काली मिरी की पाउडर डाली है। अब इसे भी हम अच्छे से भून लेते हैं। वन टी एस पी इतनी काश्मीरी लाल मिर्च की पाउडर डाली है, ये तिलखी नहीं होती है। अब यहाँ पर मैंने डाला है हाफ टी एस पी इतना गरम मसाला। तो ये सारे मसाले और सब्जियाँ हमें तीन से चार मिनट तक बहुत ही अच्छे से मीडियम गैस के फ्लेम पर भूननी है। उसके बाद मैंने सोडे जो होते हैं dry prawns उन्हें धोकर प्रेशर कुकर में डाला है। इसे भी अब हम अच्छे से सब्जियों के साथ भून लेते हैं। तो करीब इसे दो मिनट भूनने के बाद मैंने स्वादानुसार नमक डाला है इसमें और पानी उबालने के लिए दूसरे गैस के ऊपर रख दिया है। अब हम चावल का पानी निकाल कर सिर्फ चावल डालेंगे प्रेशर कुकर में और इसे भी हम एक से दो मिनट तक बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। आप चाहो तो आप इसमें फिर से थोड़ा सा घी भी डाल सकते हो। मैंने दो टेबलस्पून इतना ऊपर से धनिया डाला है। धनिया डालने के बाद मैंने गर्म पानी डाला है। जितना आपको ज़रूरी है उतना ही डालिएगा। प्रेशर कुकर में ज़्यादा पानी डालने से आपका भात एकदम खिला खिला नहीं होता। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी डालने के बाद एक उबाल आने के लिए इसे रख दिया है। उबाल आने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। हाफ़ टी एस पी इतना लेमन जूस इसमें डालना है और इसे देनी है कुकर की तीन सीटियाँ। तीन सीटियाँ होने के बाद देखिएगा हमारा जो ड्राई प्रॉन राइस है ना, ये बनके तैयार होता है। तो डिनर के लिए बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी इस रेसिपी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस राइस को बनाकर आप कमेंट करके बताइएगा कि ये राइस कैसे बना था। ड्राई प्रॉन राइस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दावत का चावल लिया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bye bye.